फ्रेंड्स, 8 जून को सेक्स चैंपियनशिप होने वाली है। सेक्स की एक प्रतियोगिता होने वाली है जिसमें कोई भी पार्टिसिपेट कर सकता है और इस प्रतियोगिता में अलग-अलग कैटेगरी भी होगी और लोग अपनी कैटेगरी यानी सेक्स की अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से जो उन्हें पसंद होगा उसे सेलेक्ट करेंगे और इस चैंपियनशिप में भाग लेंगे। अब क्या है पूरा मामला, ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आप चाहते हैं कि सेक्स और फिटनेस से रिलेटेड वीडियोस आप तक आसानी से पहुंचे तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हेलो एवरीवन, मैं Dr. Farooq Obaidullah, आप सभी का आपके अपने चैनल पर स्वागत है जहां बातें होती हैं सेक्स और फिटनेस की। फ्रेंड्स, एक देश है स्वीडन। स्वीडन में सेक्स को स्पोर्ट्स का दर्जा मिल चुका है, यानी कि सेक्स अब स्वीडन में स्पोर्ट्स की कैटेगरी में है। इसी वजह से 8 जून को वहां पे एक सेक्स चैंपियनशिप हो रहा है। ये सेक्स चैंपियनशिप इस दुनिया की पहली सेक्स चैंपियनशिप होगी। इसमें जितने भी पार्टिसिपेंट्स होंगे जो पार्टिसिपेट करेंगे उनकी अलग-अलग कैटेगरी होगी। कैटेगरी का मतलब जो लोग खुद को चाहते होंगे कि ओरल सेक्स में पार्टिसिपेट करें उनके लिए ओरल सेक्स की कैटेगरी होगी। कुछ लोग चाहते होंगे कि पेंटरेशन सेक्स में पार्टिसिपेट करें तो पेंटरेशन सेक्स की अलग कैटेगरी होगी, फोर प्ले की अलग कैटेगरी होगी, बॉडी मसाज की अलग कैटेगरी होगी, एंडोरेंस की अलग कैटेगरी होगी। तो सेक्स की अलग-अलग कैटेगरीज होंगी। इन कैटेगरीज में से जिसको जो पसंद आएगा वो उस कैटेगरी में पार्टिसिपेट करेगा जाके। 6 घंटे का बहुत ही कड़ा कंपटीशन होगा जिसमें 45 से 60 मिनट का एक राउंड होगा। यानी कि रिंग में जैसे कि एक बॉक्सर परफॉर्म करता है उसकी एक टाइम लिमिट होती है रिंग में बॉक्सिंग परफॉर्म करने के दौरान, ऐसे ही ये सेक्स जो स्पोर्ट हो चुका है स्वीडन में, इसका जो चैंपियनशिप हो रहा है उसमें 45 से लेकर 60 मिनट की टाइमिंग होगी परफॉर्म करने की, आप जो भी कैटेगरी सेलेक्ट करते हैं। ये तो हुई पूरी न्यूज़। अब असली मुद्दे को समझते हैं जिसकी वजह से मैंने ये वीडियो बनाया है। मैं इस इवेंट का विरोध करता हूं, मैं इस सेक्स को स्पोर्ट में जोड़ने की जो घटना है, उस कैटेगरी में जोड़ने की जो घटना है उसका भी विरोध करता हूं। क्यों करता हूं उसे समझो। सुनो, सुनने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा है कि यार सेक्स एक चैंपियनशिप हो जाएगा तो हम सेक्स करेंगे, लेकिन आपको ये बात जानना बहुत ज़रूरी है कि जब किसी भी गेम को, किसी भी चीज़ को स्पोर्ट की कैटेगरी में जब जोड़ दिया जाता है तो वो सारी सुख सुविधाएं जो स्पोर्ट्स को मिलती हैं, यानी कि क्रिकेट को जो मिल रही, फुटबॉल को जो मिल रही, वॉलीबॉल को जो मिल रही, टेनिस को जो मिल रही, ऐसी जितने भी स्पोर्ट्स हैं इनको जो सुविधाएं मिल रही हैं आगे बढ़ने के लिए, वो सारी फैसिलिटीज़, वो सारी सुविधाएं अब स्वीडन में स्पोर्ट्स के रूप में सेक्स को जुड़ जाने की वजह से सेक्स को मिलने लगेंगी। तो यानी आपके घर के बाहर, आपकी कॉलोनी में, आपके मोहल्ले में जैसे क्रिकेट, वॉलीबॉल, टेनिस या अलग-अलग स्पोर्ट्स खेले जाते, लोग देखे जाते थे, वैसे ही अब सेक्स भी स्पोर्ट हो जाने की वजह से आपके घर के बाहर, आपकी कॉलोनी में, आपके मोहल्ले में, आपके घर के बगल वाली फील्ड में लोग सेक्स को स्पोर्ट के रूप में परफॉर्म कर रहे होंगे। अभी भी ये बात सुनने में बहुत अच्छी लग रही है, मैं जान रहा हूँ बहुत मज़ा आ रहा है, लेकिन सोच के देखिए कि किसी की माँ, किसी की बहन, किसी का भाई, किसी की पत्नी, किसी की बेटी, किसी का पिता अगर ये स्पोर्ट परफॉर्म करता है तो आपको क्या अच्छा लगेगा कि आपके परिवार का कोई सदस्य हो और इस स्पोर्ट को यानी सेक्स को एक चैंपियनशिप की तैयारी करने के लिए आने वाले अगले साल में परफॉर्म करे, तैयारी करे, तो क्या आपको अच्छा लगेगा? नहीं अच्छा लगेगा। स्वीडन समाज को गंदा करने की जो कॉन्स्पिरेसी है उसका शिकार हो चुका है और अगर अभी हमने इसका विरोध नहीं किया, हाँ मैं जानता हूं मैं एक बहुत छोटा आदमी हूं, मेरा विरोध दर्ज नहीं होगा इतने बड़े पैमाने पे कि ये इवेंट रोक दिया जाए, लेकिन मैं ये जानता हूं कि अगर आज मैं विरोध नहीं करूंगा तो जो परंपरा स्वीडन में शुरू हुई है वो कब हमारे और आपके घर के अंदर घुस जाएगी हमें पता ही नहीं चलेगा। और मेरा यकीन कीजिए उस वक्त आप विरोध करने लायक नहीं होंगे। तो जो भी आपकी क्षमता है आप इस घटना का, इस इवेंट का, इस जो चैंपियनशिप है उसका विरोध करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने स्टेटस पे लगाएं, अपनी स्टोरी पे लगाएं, जो भी कर सकते हो सोशल मीडिया पे अपनी बात को रखने के लिए इस घटना के विरोध में सब कुछ करो, क्योंकि आज विरोध कर सकते हो, जब ये घर के अंदर घुस जाएगा तो विरोध नहीं कर पाओगे। इस उम्मीद के साथ आपसे विदा लेता हूं। मेरी बातें आपको समझ में आई होंगी। अगर आपको लगता हो मैं मेरे वीडियोस आपके लिए, आपका फ्रेंड्स के लिए, सोसाइटी के लिए थोड़े से भी फायदेमंद है तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks a lot.